बिक्रम सिंह जस्रोटिया जी थे उनको बताई है सर मुझे बोलते हैं चमार जाती के लोग इदर नहीं रहने चाहिए को बो चोक्य अफी सर थे पहले व्योग थे हममनमाल में थे उनको मैंने बताइ है मैंने का सर ऐसे ऐसे बात है जि मुझे लोग तंग कर रहे हैं बोलते हैं आप तो जब भाउं बरते हो तो ऐसी कैटा गिरी का सबसे उपरा आप डाकुमेंट्स लगाते हो वो क्यों लगाती हो उदर हैं तो अब अगर बोल दीका तो क्या हो गया जूपी बिहार में आप जैस सब कुछ बोल ला है मुझे सर उन्होंने तो अगर जी मुझे बोल सकते हैं तो मुझे चोकी में जाने के लिए डरता हूं कि मेरी फैमिली के साथ देख रहे हैं इससे इंडिया और मैं हूं अर्फाज अमडेंग एसी एस्टी होना भी जो आज की समय में जिस तरह से किसमी स से अर्फाजब करते हैं क्या कुछ जो है अभी तक गट डना जो है वह गैटेट हो ठोक्ञा है सबसे पहले अपकर ना मुझे मेरा नाम राजीब कुमहरर है और वर मन किषिनपर मनवाल से रहता हूं में चेमूडश ट्राइब सबसे लास्ट कहने हैं जमू-डिस्टी करते हैं जी मुझे कम से कम 10 साल से परेशान कर रहे हैं क्यों जी मैं ऐसी का टेगरी से बिलॉंग करता हूं तो और बोलते हैं जी चुमार जाती के दर लोग नहीं रहने चाहिए और कभी जमीन पे कभजा करते हैं कभी कुछ करते हैं तो इन्होंने क्या किया है सर पिछली बार भी मैं मतलब की जहां तक की मेरी मम्मा को पैरलाइस है वो बैड़े पर पड़ी हुई है दस साल चे बैड़े पर वह इन्हीं लोगों के खातिर पड़ी हुई है और दादी है जो बहुत हंडर के अबब है अब ही आभी बताओ कि मैं मतलब की अपनी फैमिली की करते हैं जहां तक कि मेरे डैड़ी वे एक्सपाइर हो गया है वो आर्मी के एक ऑफिसर थे और एक आर्मी के ऑफिसर के बेटे को इतना तंग कर रहे हैं आम लोगों के साथ क्या होता होगा तभी तो मैंने इस मलगी अभी मीडिया का साल लिया है और जो मेरे दादू है वह हो गया है मेरा भाई है वह भी एक्सपाइर हो गया है और जी लोग बोलते हैं इसने बीदवाई कठी की हुई है सर में उनको लेके कहां जाओ की जोगी मेरी प्रॉफ्टी सबसे जाद है उदर तो जिस सभी लोग हड़ पने की कोशिश करते हैं कभी सर जे कुछ नुक्सान पहुंचाते हैं कभी मार पीड़ करते हैं तो कभी सर मुझे बड़े परेशान कर दिया इसलिए मैं आज आपके पास आया हूं मुझे की आप साथ की जरूरत है तो कल को जे कोई भी मेरे पर जूठा प्लेम लगा सकते हैं क्योंकि इनका ग्रूप बन गिया है जैसे प्रका есяi को सर कोई देख french को सर मेरे पर कोई लगा देंगे ज्यूठा ड़ेम लगा देंगे मैं अपनी फैमिली को देखूंगा ज़या मैं कोड करेक्ट możादक हा तो इन्होंने सर इन्हों नहीं मुझे इतनी तक धंकी थी कि तीरा कर्या थेखना देंगे तो देख लिए किया कर सक सबसे पहले जब आपके जमैंना सबसे प्यास किया किया क्या तर मैं अपनी चौंकी चौंकी में बोद बार में इस बाद में कंपलेंज भाट री जो अभी आफिसव हो और एंवे आजों मैं मेहमत बहुत अच्छे उन्होंने मेरी मलंगी कम्पलेंज है इस मेरे अच्छा Technical State संब्सक्राइब तो पिए समझ नहीं आता है कि से संभी सर के पास मैं आपस के पास में पर इसे कर दिक साइन करें ऐसे कर दें पिछली बार भी मैंने ऐसे ही किया साइन कर दिये बोलते हैं आपका कोड मैं पर्चा लगाएंगे तो आप साइन करो मैंने कर दिये साइन. सारसर बाद में मुझे पता चला बहुत हो कंप्रोमाईस पर ाूंपर में कितने में सार मेरी फैंमली में बाभी महां मेरी बाइफ में भाइफ दादा banda है और थोड़ी सी प्रॉफ्टी है जो प्रॉफ्टी सबसे जाद है मेरी प्रॉफ्टी उदर जाद है तो उनकी आंग बोलते हैं जो देखते हैं कि यह क्या करता है मतलब मैं अकेला रहा गया हूं घर में जब पापा जीनदा थे तो तब इन लोगों की हिम्मत नहीं पड़ी आज पापा चलेगी हैं तो इन लोगों मुझे बहुत परिशान करती है अब खुद क्या करते हैं सर मैंने इंजिनरिंग की हुई है प्लस मैंने ग्रेजूशन की हुई है तो अभी मैं सिर्फ मममा की देखवाल करता हूं क्योंकि मममा बैड़ बहुत चल नहीं सकती हैं नको मैं की दोक्टर के पास लेना है दादी को डॉक्टर के पास लेना है तो इन्होंने सर मुझे बहुत तंग कर दिया मैं आज हाप की हमांगी है मैं सब से और जहाओ गुजारिष करता हूं मलाविकि जो मेरे SC के community के हैं जो जैसे जै बीम के हो गए हैं जा जै गुरू देब के हो गए हैं मैं आपका छोटा भाई हूँ मुझे सिर्फ आपकी help की जरूरत है मुझे इदर लोग बहुत परेशान कर रहे हैं कि इदर इसका character खराफ करना ही करना है चाहे कोई lady साथ लाएंगे उन पर कोई मेरे पर blame लगाएंगे कि आज मेरा घर कजला देंगे मैं कहां जाओंगा मैं court के cherry में गूमूँगा जहां मैं इन लोगों के साथ करूँगा मैं क्या करूँ मैं बहुत परेशान हो गया हूँ इससे पहले आप बता रहे थे कुछ वहां के concerning जो आपके पुलीस पोस्ट के जो इंचार्ज है यह वह यहां ऐसे चोपके साथ कुछ मिस भीहविंग या मिस लेंग हां सर वो उन्होंने क्या किया पिछली बार क्या किया मेरे जब बोलने लगे कि साइन करो इस पर मैंने तो साइन कर दिया काफी देर की बात हैं तो जब उन्होंने बाद में मुझे पता जब वो कंप्रोमाइज हैं जे सर उस टाइम हंसराज कोई मुंची थे वो हां तो अभी पिछली बार बिक्रम सिंग जस्रोटिया जी थे उनको बताया सर जे मुझे बोलते हैं चमार जाती के ल से उपरा आप डाकुमेंट्स लगाती हो वो क्यों लगाती हो दर हैं तो अगर बोल दिगा तो क्या हो गया जूपी बिहार में आप जैसी जो ऐसी कैटा किरी के उनके रेप हो जाते हैं लेडिस के रेप हो जाते हैं तो उदर मार के फैंग देते हैं सर मैं पुलीस स्टेश कि मैं जाने के लिए डरता हूं कि मेरी फैमिली के साथ बतानी क्या कर सकते हैं जो ये विए लोग आपने मदब नाम गिनवायें कियों आपको तंग कर रहें परेशान कर रहे हैं सर जी मुझे भी आज तक पता सिर्फ जिय बोलते हैं जिल्द है कि इसी केटा की रीसी है जे प तब भी मैंने कंप्लेंड की तब भी इनोने कुछ नहीं हुआ तो जो अभी चोग के हिशार हैं मैं नहीं बोलता वह बहुत अच्छी हैं उन्होंने मेरी फीलिंग को समझा वह बोलते हैं कोई बाद नहीं होगी प्राव्लम हम देखेंगे सर मुझे अभी जी डह रहा है कि अगर कल को जी मेरा करेक्टर खराब कर दें तो मैं कहां जाओंगा मैं इंजिनरिंग की हुई है प्लस ग्रेजूशिन की हुई है मैं दो साल का कंप्यूटर डिप्लोमा किया हुए है मैं मतलब कि अगर मैं जेल में चला गया दो साल के लिए जेल में चला गया मेरी फैमली को पीछे कौन देखे जो बैड़ बे पड़ी हुई है सर ऐसे क्यूं लगता अब कॉछ भी ब्लेम लगा क्यूंकि उन ग्रूप में लेडिस भी शामल है कि हम कुछ भी करवा सकते हैं तो मतलब कि आप अगर मैं प्रूफ करवा सकते हैं कोड म हैं कि अब चमार हो तो चमार हो तो क्या हो गया हम कोड में प्रूफ करवा सकते हैं आपके बारे में इन्हों ने मुझे काफी धंकिया देते हैं तो मैं बहुत परिशान हो के आई में मीडिया का साथ ले रहा हूं और अपनी जो मेरे बलादरी के जो वी हैं मेरे भाई उनक भी मैं घर से छुपके आया हूं कि यही हो रहा है मेरे जी मीडिया के थूब बताना चाहता हूं सब लोगों को प्लीज मुझे आप सबकी हैल्प चाहिए इस जो भी है प्लीज मुझे हैल्प कीजिए और मेरा नंबर है 96 97 to 900 804 मेरे नाम राजीब कुमार में मनमाल रहने बालाँ मुझे प्लीज आप लोगों की छाहिए बस मुझे और कुछ नहीं कहा ले आप लोगवकूcription की अब छोग्याये बसट प्रावलम हमें है किसी और को खोड़ी है हमारे बियान लिखो तो हमें पढ़के तो बताओ कम से कम लिखा क्या है अगर उसे लिख सकते हैं कि लिखा क्या ईन लोगों को अगर अपने वी गौम के लोगों को कुछ अलग कर दीया है अगर आपको जगीन है को आप मेरी घर की कंडीशन जा के देखो और लोगों को पूछो कि मैं गल्त हूं तो मुझे सजा मिले अगर जी लोग है तो इनको सजा मिलनी चाहिए ना तो जी क्यों शेर्याम गूम रही हैं जे चले हम कोशिश करेंगे जो इन पांच लोग हैं ये जिनके खिलाफ ये सारी स्टोरी बता रहे हैं और बड़ा दुख होता है इस तरह की स्टोरी जब सामने आती हैं कि कास्ट इजम पे भी अभी भी जो है इस तरह से लोगों को परेशान किया जाता है इसमें परकास सिंग ज इनका नंबर भी है यहां पर इनसे हम कॉल करके इनको थोड़ सा इनका भी वर्जन लेते हैं कि आखिर क्या कारण है क्यों ये परेशान जो है राजीब कुमार को कर रहे हैं इनसे हम जाने की को कोशिश करेंगे और इनका वर्जन लेंगे NIEET BADKAM, we urgently require PAHARI and DOGRI freelance translator for an upcoming translation work. The translator has to work online using phone or laptop. Hello? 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 Prakash Ji, Nooshkar! Nooshkar, sir, Nooshkar! Janaab Arfaz Deng Boron News here India Se Jammu Se Prakash Ji? Hello? Hello? Prakash Ji, आवाज आ रही है? Yes, आवाज आ रही है Prakash Ji, मेरे पास यहां पर ना राजीब कुमार जी आये हुए है ये अपने तैसिल रंसाल विलेज नदल कथार इनका कहना है कि आप और आपके कुछ साथी मिलके जो हैं इनको परेशान कर रहे हैं क्या करता हूं कि ये इसी कम्यूटी के हैं तो क्या सचाई है इसमें? अनि क्या सचाई है इसमें? क्या? यहां पर मेरे पास आई राजीब कुमार जी राजीब कुमार? यह विलेज नडल कथार तैसिल दंसाल के रहने वाले हैं इनका कहना है कि आप और आपके कुछ साथी मिलके इनकी इनको परेशान कर रहे हैं क्योंकि यह इसी कम्यूटी के हैं और अकेला घर इनका वहां पर सर यहां पर ना कोर्ट के और सिंके द्वारा लाए गए हैं जिसमें जूटा केस बना रहे हैं तो यह जो जूटा केस बना रहे हैं तो यह जो जमीन पर मतलब इनका जो आग लगाई गई गई है या यह जो जीसीिनीा नियुका गुएल राभ में एक प्रृ जराक्ड करो आप से साभ इसे पाद अबॉप कर नाइब सरपंचय की आ लाके के लिए और जय को अषंगी किना में थेभग थे कि अर्फास डेंग बोर रहा हूं न्यूज सहर इंडिया से जमू से यह राजीब कुमार जी आए वे यहां पे इनका कहना है कि धनिंतर सिंग जी सागर सिंग जी परकाज सिंग नाइब नसीब सिंग और निशा देवी यह इनको परेशान कर रहे हैं क्योंकि एसी कमुनिटी स टोयं सेंतिी unacceptable करेंना लब कर देंग से और इनका घर वहूं परेमार है और प्रॉपटी जिए उस प्रपिटी पर आप लोगों कि नजरे है तो इस पर अपका क्या कहना है कि हम हुर है मुध है आई कंग जब डाया कि हिए हो यह जब आदे घक सागर्से तो का हुआ जार द काट के लगाता हूं एक मिंट आवाज नहीं आ रही है कि अपने राजिव कुमार जी यहां पे आए हुए हैं इनका कहना है कि यह पांच लोग इनको परेशान कर रहे कर देवह को सिर्जाल के अंव है है एनका अकेला गरें यहांपे फैंविली में मरम जेंट्स के नाम पर ये खुदवे यह वहांपे इनको जानका भी खत्रह आप लोगों से ऐसा क्यों है कि ऐसे हैं कि एख हालो कि है हल्य है हेलोلام जाज्वा. हेलो फोन कड़ गया एक बर और से लगाते हैं फिर से फोन कड़ गया एक बर और से लगाते हैं फिर से जाओ जैनल मे रखै है विर से के वालू अपरे अपरने मेरा संट bö memb अले ॉ for example आवास कुलियर नेयरी आप लीज दूसरें नंबर सरे में कॉल कर ले ते मिरे क्यां मेरे भाशत में जाया रहा हलो यहा एक है खार रीड कोई खुट आवाज से बहत जो अनुपलर घरका अभी तुकिशन कर यह लिए कि उटाउथ आप थोड़ा दूसे नंबर से इसी नंबर प्लीज के और प्लीज ना कहाता अपर अपर शावा जो अपर नावार बोला है हलो जो पुर्ज है हमारा जो फर्ज हमने वह पूरा किया है हम कोशिश करेंगे कि हमारी बाद यहांगे शो ज़िए जो है उन तक की ओर्डर्स जिसरा से राजीव कुवार ने कहा है कि वो पहुंच चुके हैं और उन से जाने की कोशिश करते हैं आखिर क्या कारवाई जो है प्लीस की ओर से जो है इनके केस में की जा रही है हंद्यों की आखिरियों ना अीद से जो हुआ है कि अहलो यहां पर ना एक लड़का आया हुआ है राजीव कुमार नाम से यह रहने फाला जी जी सर इसका कोई कोट का ओर्डर इसने लािा हुआ है जिसमें यह पुलिस को डाइरेक्शन सें कि आप जो है Qaamay ग्राम में मनुह žाओ चोकी में आ च्ट galaxies अचा-चा आप अपना मतलब है तो दूरों को आगे कर रहा है अपनी जिप लेने के लिए कि अपनी के लिए आप तो अपनी इनके की से रिलेटिब मतलब क्या है यह जैसे कोट ने भी अब अर्ड किये हुए कि आप जो है कि अपनी करो कर दो to मैं चोकी अफसर को बेजा आज उसकी अद्ब को डिंगू शेंगो कल औगया तो यह तो नेक्स को पूच्ता हूनि रुका टुझता हूं मैं पूछता हूं दो सर इनका ये जो आजी इंप्ष इसमें कितनी सचाहिह क्या इनके सब शोर है मालव जिसंदें से जमीन का मसलब दा रहें ज़िए घर में अकेले हैं या जैन को पूरा कि डिना लोगोंा टो चोकी उमुद कर रहे हूं कि इसको ही तरफ परन कि अधिक मेजर इल्गे हुआ है जी हुआ है तो यह जो पूछ नोगों चैन ही आता दो जो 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 बाचित करने के लिए तो यह और चौक जो जो चोके इंचार्ज है कि मनवाल के कोशिश रहेगी हमारी कि हम उनसे भी जो है ज्यादा जानकारी ले सके हैं जी सागर जी कुमर जी यहाँ पर आये वे जमू में ना यह बोर रहे है कि मैं आशी कम्यूटी से बुलांग करता हूं और जैंट्स के नाम पर परीवार में भी मैं एक अकेला जैंट्स हूं मेरे फादर साब की डैथ हुई है दादू की बीड़ हुई है पड़ा लिखा लड मैं मेडिया से बो रहा हूं मैं तो चलने आपको आप कोई रहा है व में रहा हूं कि अब दिकत नहीं हैं लेकर मेर को एप दक जूड़ा सा बताथ हैं तो ज्या को युव अब लाइब कि इसमें कितनी पार जो आडर भी लाये हैं जो पुलीस तक भी पहुंच गए कि आपके खिलाब फाइयर लगाइजाए जिसमें पाँच लोग हैं लिए जिसमें देना निशा देवी यह अपरी माइं करता हूं तो जो मतलब इनके साथ जो वहां पे घटित हो रही है जिस तरह से चलें यह तीन लोग जो बाकी बचते हैं क्या यह तीन लोग इस राजीब कुमार को परेशान कर रहे हैं क्योंकि यह अजरी करते हैं कि उनकी प्रापरी किसा रहा है है और नशीम से रहे हैं और जो बहुता बचाश का नहीं चुनिका कहने बोड़ा है जो एक नाम है और परकाश जी से भी हमने बात की शुरू में और उनने कहा तो कि अच्छित करने खेंगे उन्हें हैं और उन्हो अगर सिंह जी से बात कीजाए परकाश सिंह जो हैं वो नाईब सर्पंच है वहाँ के मनवाल पंच के नाईब सर पंच है और यह सारी जो घटना जो घटित हुई है राजीव कुमार जो ऐसी कमुनेट से बलांग करते हैं और अभी भी अगर इस तरह का कुछ हो रहा है तो बड़ा दुखद हो रहा है इस तरह का नहीं होना चाहिए एकिस्वी सदी चर रही है और गलत अगर इनके साथ हुआ है इनको इ अधियु के आप अधियु कुमार जी आयों यहां पे न जमु में राजीव कुमार है यह कहां रहते हैं नदल कथार यह यह एसी कमुनिटी से बलांग करते हैं अब अब तो नहीं हो गए हमने कोशिश कि हमारी बात जो है वो जो जो चुके इंचार्ज है उनसे हो सके और फोन नहीं लग रहा है नौटीश बला रहा है तो हमारा जो कंसर्ण यही रहेगा कि अगर राजीव कुमार जिसना से बता रहे हैं कि एक अकेला घर ऐसी किमिट्ट से बलांग करते हैं और इस तरह के जिसना के इनुने अजामत लगाया अगर इस तरह का है और कोट की डायरेक्शन से उसको मदे नज़र रखते हुए जो है इस कंप्लेंट को जा है वो रिजिस्टेट करना चाहिए और अगर इनके साथ यह गलत जो जाती इस तरह की हो रही है तो उन लोगों के खिलाफ जो है सक्से सक्त कारवाई होने चाहिए जिन लोगों को अभी भी यह जो अपने उस कास्टिजम पे अपनी उस उंची जो जा जाने चाहिए ताकि एक सबक जो है वो बने ताकि आते समय में कोई भी इस तरह की घटना को या इस तरह से जो यह लोग है इनको कोई हरास्मेंट ना कर सके इसी तरह की मजीद अपडेट्स के लिए आप देखते रहें निव साहर इंडिया मैं रफाज अमड आयें कैमरमें चाहन वाज के साथ